हेलो दोस्तों, वेलकम टू माय व्लॉग. आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी लखनऊ की फेमस मटर की टिक्की की रेसिपी। ये एक नो फ्राई स्नैक है, इसलिए बहुत ही ज़्यादा हेल्दी है और टेस्टी भी है। तो चलिए दोस्तों, सबसे पहले देख लेते हैं हमें इसके लिए क्या-क्या चाहिए। तो यहाँ पर मैंने दो छोटी कटोरी वाइट मटर के रात भर भिगो के रखे थे। अब मैं इसे प्रेशर कुकर में डाल रही हूँ और साथ ही साथ हमें इसमें एक छोटी चम्मच नमक डालना है और हमें इसे बॉईल करना है। एक सीटी तेज आंच में आने के बाद गैस स्टव को हम लो फ्लेम पे कर देंगे और कम से कम पाँच सीटियाँ हमें लो फ्लेम में आने देनी है। और उसके बाद भी अगर आपके मटर नहीं गले तो आप इसमें थोड़ा पानी डालकर और दो सीटी और लगवा लें। अब यहाँ पर मैं चेक कर रही हूँ कि मटर हमारे गले हैं कि नहीं। मटर को इतना ही बॉईल करें कि वो मशी ना हो जाए। देखिए यहाँ पर मटर अच्छे तरीके से मैश हो रहे हैं पर वो मशी नहीं हुए हैं। हम यहाँ पर मटर का पानी अलग कर रहे हैं। इसके लिए मैंने मटर छन्नी में डाले हैं। जो बॉईल करते वक्त पानी निकला है उसे भी हम डिस्कार्ड नहीं करेंगे, बल्कि अलग से निकाल कर उसे मैं रख लूँगी। हल्के से ठंडे हो जाने पर हमें मटर को अच्छी तरीके से मैश करना है। इसे बिल्कुल ठंडा मत करिएगा वरना ये मैश नहीं होंगे। हल्के गुनगुने गरम मटर को आप अच्छे तरीके से मैश कर लीजिए। तो मटर अब हमारे अच्छी तरीके से मैश हो चुके हैं। अब हम स्टार्ट करते हैं अपना टिक्की बनाने का प्रोसेस। यहाँ पर मैंने एक बड़ी चम्मच तेल लिया है। तेल के गर्म हो जाने पर इसमें एक चुटकी हींग डालिए। अब मैं इसमें आधी छोटी चम्मच कुटी हुई अदरक डाल रही हूँ। गैस स्टव को लो फ्लेम पर ही रखिए और अब जो मटर हमने मैश किए थे वो भी हम कढ़ाई में डाल देंगे। इसे लो फ्लेम पर अच्छे तरीके से एक मिनट के लिए भून लेंगे।
अब इसमें एक छोटी चम्मच लाल मिर्च का पाउडर डालिए, साथ ही साथ आधी छोटी चम्मच धनिया पाउडर और एक छोटी चम्मच ज़ीरा पाउडर डाल देंगे। अब इसमें आधी छोटी चम्मच अमचूर पाउडर और आधी छोटी चम्मच गरम मसाला पाउडर डालेंगे। इसमें नमक अपने स्वाद अनुसार डालिए और ध्यान रखिए थोड़ा नमक हमने इसे बॉईल करते वक्त भी डाला था। इसे अच्छे तरीके से लो फ्लेम पर मिक्स कर लीजिए। मटर को बॉईल करते वक्त जो उबला हुआ पानी बचा था, उसमें से एक बड़ी चम्मच पानी इसमें अब हम डाल देंगे। अब लो फ्लेम पर इसे अच्छी तरीके से हम भूनते रहेंगे जब तक कि ये मिक्सचर थोड़ा गाढ़ा ना हो जाए। इसे हमें अच्छे तरीके से भूनना है जब तक कि ये मिक्सचर अच्छे तरीके से गाढ़ा ना हो जाए, क्योंकि हमें इसकी टिक्कियाँ बनानी है। अब आधी छोटी चम्मच इसमें चाट मसाला पाउडर की डालिए और इसे अच्छे तरीके से मिक्स कर लीजिए। मटर अब हमारे अच्छी तरीके से भुन चुके हैं, इसे अब ठंडा होने के लिए अलग रख दीजिए। तो मटर अब हमारे ठंडे हो चुके हैं, उसे एकदम ठंडा नहीं करना है, बल्कि थोड़ा गुनगुना रखिए ताकि वो अच्छे से टिक्की बन पाए। अब हाथों को थोड़ा सा ग्रीस कर लिया है मैंने और उसमें मैं थोड़ा सा मटर का मिक्सचर ले रही हूँ। अब इसे मैं गोल शेप दे रही हूँ टिक्की के आकार का। इसी तरह मैं सारी टिक्की बनाकर इसे तैयार करके रख लूँगी। ये एक हेल्दी मिड डे स्नैक है, इसमें हम कोई भी ऑयल यूज़ नहीं कर रहे हैं, सिर्फ दो चम्मच ऑयल में हम अपनी टिक्की रेडी कर लेंगे। और ये एक बहुत ही चटपटी स्नैक बनती है जिसे आपके घर में सभी बहुत ज़्यादा इंजॉय करेंगे। तो प्लीज़ ये रेसिपी एक बार ज़रूर ट्राई करें और अपना फीडबैक मुझसे ज़रूर शेयर करें।
तो सारी टिक्की अब मैंने तैयार कर ली है। अब मैंने यहाँ पर एक नॉनस्टिक पैन लिया है। इसमें अब मैं दो छोटी चम्मच तेल डालूँगी। तो तेल अब हमारा गर्म हो चुका है। इसमें अब एक एक करके मैं टिक्की रख दूँगी। गैस स्टव को हम मीडियम फ्लेम में रखेंगे और मीडियम फ्लेम में हम दोनों तरफ़ से टिक्की को क्रिस्प होने तक पका लेंगे। हमें यहाँ पर टिक्की को डीप फ्राई करने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि हमने मटर को अच्छी तरीके से बॉईल कर कर उसे भुना है तो वो ऑलरेडी पके हुए हैं। इसे बस क्रिस्प करने के लिए हम नॉनस्टिक तवे पर सेक लेंगे। क्योंकि मटर की टिक्की बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट होती है, इसलिए पलटते वक्त इसे सावधानी बरतिए और धीमे से इसे पलटिए। टिक्की पर आप चाहें तो हरी और लाल चटनी डालकर, दही डालकर उसे सर्व करें, वरना इसे रोटी और पराठे के साथ भी इंजॉय करते हैं। यहाँ पर अब हमारी टिक्की बिल्कुल रेडी है। तो इसे निकालकर मैं सर्विंग प्लेट पर रख दूँगी। मैं यहाँ पर टिक्की को प्याज के लच्छे और नींबू के साथ सर्व कर रही हूँ। अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई है दोस्तों तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और मेरी रेसिपी को एक लाइक देना ना भूलें। So meet you again with a new recipe. Till then bye and thank you for watching this recipe.